आज आप सोचते रहेंगे कि Dr. Shekhar Ashok Pawar जी को क्या हुआ है, ये तो यूट्यूब चैनल पे टूथब्रश लेके आ गए। लेकिन बात ही कुछ ऐसी है, ये जो टूथब्रश है ना, ये हमें सिखाते हैं कुछ password की पॉलिसीज या कैसे आप password को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, उसके बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या है। तो चलिए डिस्कस करते हैं। जैसे आप किसी दुकान में जाते हो या ऑनलाइन जाते हो और जैसे आप टूथब्रश टूथब्रश को सिलेक्ट करते वक्त बहुत सारी चीज़ें देखते हो कि कैसे है, कैस कौन सा कलर है उसका, कैसे मुड़ता है, कैसे चलता है। तो आप ये बहुत सारी जानकारियाँ इकट्ठे करते हो और उसके बाद उसको चूज करते हो। वैसे ही जब आप password चूज कर रहे हो तो आपको यह ध्यान रखना है कि वो password ज़्यादा से ज़्यादा लेंदी हो। लेंदी का मतलब है कि उसमें 12 से 14 कैरेक्टर तो होने ही चाहिए। मैं तो 14 कैरेक्टर का password चूज करता हूँ। उसके अलावा password में एक कैपिटल लेटर तो होना ही चाहिए, एक स्मॉल लेटर होना चाहिए जैसे ए बी सी डी, और उसके अलावा password में नंबर्स होने चाहिए, 0 से 9 तक के कोई भी नंबर होने चाहिए। उसके अलावा आपके password में hash, at the rate, star ऐसे कुछ कैरेक्टर्स होने चाहिए जो आपके कीबोर्ड से आप दे सकते हो। और उससे क्या होता है, password बहुत ही स्ट्रांग बनता है, उसको कोई भी हैकर इजीली क्रैक नहीं कर सकता। सपोज ये मेरा रोज का इस्तेमाल किया किया जाने वाला टूथब्रश है, मैं इसको मेरे बच्चे के साथ शेयर नहीं करता, मेरे वाइफ के साथ शेयर नहीं करता, मेरे पेरेंट्स के साथ शेयर नहीं करता, और ना ही मैं किसी फ्रेंड को देता हूँ या कोई रिलेटिव को देता हूँ। वैसे ही आपका जो password है वो आपके इंडिविजुअल, आपके व्यक्तिगत उपयोग के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। उसे किसी के साथ भी साझा ना कीजिए, किसी के साथ भी शेयर मत कीजिए, वो आपका इंडिविजुअल password है। कुछ महीनों बाद हमेशा टूथब्रश जो है खराब हो जाता है और इसे हमें चेंज करना पड़ता है। वैसे ही हमेशा आपको password भी चेंज करते रहना चाहिए। मैं प्रिफर करता हूँ 2 से 3 महीने में सभी password चेंज करूँ, हर एक वेबसाइट पे जाके या एप्लीकेशन में जाके। तो उससे क्या होता है कि अगर कभी कोई password किसी गलती के वजह से या कोई वेबसाइट हैक हो गया और वहाँ पे हमारा password स्टोर था और वहाँ से अगर वो हैकर के पास चला जाता है या साइबर क्रिमिनल के पास चला जाता है, तो उसे चेंज करने के बाद हमें और ज़्यादा सुरक्षा महसूस होती है या और, और ज़्यादा हम लोग साइबर सुरक्षित होते हैं। तो इसके लिए हमेशा password को 2 से 3 महीने के बाद चेंज किया कीजिए। और एक बहुत ज़रूरी बात, हमेशा हर एक वेबसाइट के लिए, हर एक मोबाइल एप्लीकेशन के लिए आप अलग-अलग password रखिए। जैसे सपोज आपका सोशल मीडिया अकाउंट है, इंस्टाग्राम या फेसबुक, तो उसके लिए अलग password रखिए, आपके बैंकिंग लॉगिन के लिए अलग password रखिए। ऐसा ना हो जाए कि आपका कोई सोशल मीडिया अकाउंट हैक हो जाए और उसका password यूज करके आपका बैंकिंग अकाउंट भी हैक करने की कोशिश की जाए या हैक किया जाए। तो इसकी संभावना कम करने के लिए हमेशा अलग अलग एप्लीकेशन, अलग अलग वेबसाइट्स के लिए अलग अलग password रखिए, तो उससे आपको बहुत ज़्यादा सुरक्षित महसूस होगा। मैं आशा करता हूँ कि आज का वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी रहा और आप कृपया इसे लाइक कीजिए। इसके कमेंट्स में जाके आप आपके रिव्यूज़, आपको और कौन से तरह के वीडियो देखने हैं उसके बारे में आप वहाँ पे लिख के हमें सूचित कर सकते हैं। उसके अलावा कृपया इस वीडियो को किसी भी आपके मित्र परिवार के लोगों को शेयर कीजिए जो बिजनेस में काम करते हैं, जो प्रोफेशनल या पर्सनल लाइफ के लिए इस वीडियो को यूज करके कुछ अतिरिक्त ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। उसके अलावा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप हमारे वीडियोस को देख रहे हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हो, इसके लिए आपका धन्यवाद।